नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
16 नवंबर से जनता के बीच जाएंगे Cm Hemant, भोगनाडीह से शुरू होगा कार्यक्रम। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी 17 अगस्त से 27 अक्टूबर तक संकल्प यात्रा कर जनता के बीच वर्तमान राज्य सरकार की नाकामियों को जनता के बीच ले गए। अब मुख्यमंत्री और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant सोरेन आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का तीसरा चरण शुरू करने वाले हैं। पार्टी के विश्वसनीय सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री साहेबगंज के बरहेट में अमर शहीद सिद्धू कान्हू के जन्मस्थली भोगनाडीह से इसकी शुरुआत करेंगे। इसका समापन दिसंबर महीने के अंतिम सप्ताह में धरती अब्बा बिरसा मुंडा के समाधि स्थल पर होगी। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे ने बताया है कि आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार 3.0 की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है और विधिवत इसकी जानकारी मीडिया के माध्यम से जनता को दी जाएगी। विनोद पांडे ने कहा है कि इस कार्यक्रम के दौरान जिस जिस जिले में मुख्यमंत्री का कार्यक्रम होगा वहां की जिला और प्रखंड इकाई पूरी तरह सहयोग करेगी। Jharkhand महिला एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी भारत ने थाईलैंड को सात एक से हराया। संगीता कुमारी की शानदार हैट्रिक के दम पर भारत ने Ranchi के मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में शुक्रवार को थाईलैंड को सात एक से पराजित कर दिया। बता दें, संगीता को प्लेयर ऑफ द मैच भी चुना गया। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने ट्विटर पर Jharkhand की बेटी संगीता कुमारी को बधाई दी। उन्होंने एक्स पर लिखा, Jharkhand की बेटी संगीता कुमारी को प्लेयर ऑफ द मैच के लिए बधाई। संगीता की हैट्रिक, थाईलैंड सात एक से पराजित। Jharkhand महिला एशियन चैंपियन ट्रॉफी Ranchi 2023 में भारत ने धमाकेदार शुरुआत की है। दूसरी तरफ जापान ने मलेशिया को तीन जीरो से हरा दिया, जबकि कोरिया ने चीन को एक जीरो से मात दी है। सविता पुनिया की कप्तानी में भारतीय टीम ने इस चैंपियंस ट्रॉफी में शानदार शुरुआत की और पहले मैच के पहले ही क्वार्टर में दो जीरो की बढ़त बना ली है। साल का आखिरी चंद्रग्रहण आज 28 अक्टूबर शनिवार को शाम का आखिरी चंद्रग्रहण लगेगा। यह चंद्रग्रहण Jharkhand सहित पूरे देश भर में रात एक बजकर पाँच मिनट से रात दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा, जिसका सूतक काल नौ घंटे पहले शुरू हो जाएगा। बता दें, शरद पूर्णिमा के दिन लग रहे इस चंद्रग्रहण को लेकर कई तरह की जिज्ञासा देखी जा रही है। बता दें, शरद पूर्णिमा की रात खीर बनाकर खुले आसमान के नीचे चंद्रमा की रोशनी में रखे जाने की परंपरा है, जिसे लोग ग्रहण करते हैं।
राज्य कर्मियों का गंभीर बीमारियों में 10 लाख का कैशलेस इलाज। राज्य सरकार अपने कर्मचारियों के साथ साथ सेवानिवृत्त कर्मचारियों के आश्रितों को Jharkhand स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत बड़ा लाभ देने जा रही है। इसके तहत अब सभी कर्मचारी एवं सेवानिवृत्त कर्मचारियों के आश्रितों को सरकार द्वारा सूचीबद्ध इक्कीस प्रकार के गंभीर रोगों के उपचार में 10 लाख रुपए तक के कैशलेस उपचार की सुविधा मिलेगी। अन्य रोगों के निदान में पाँच लाख रुपए तक के उपचार की सुविधा मिलेगी। बता दें, इस योजना के तहत सभी प्रकार के कैंसर, किडनी प्रत्यारोपण, गंभीर लीवर डिजीज, एसिड अटैक के साथ साथ ब्रेन हेमरेज। Jharkhand में ट्राइबल डिजिटल एटलस बनाने की तैयारी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर Jharkhand में निवास करने वाले आदिवासी समूह के लिए ट्राइबल डेवलपमेंट डिजिटल एटलस तैयार किया जा रहा है। इसके प्रथम चरण में अति कमजोर आदिवासी समुदाय का बेसलाइन सर्वे के साथ साथ मैपिंग की जाएगी। इसके लिए आदिवासी गांव में बुनियादी सुविधाओं की वर्तमान स्थिति, हर गांव और टोला में शिक्षा, कौशल क्षमता, रोजगार, आय, जीवन स्तर आदि के संबंध में ब्यौरा तैयार किया जाएगा। आदिवासी कल्याण आयुक्त के मार्गदर्शन में इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। आयुष्मान कार्ड के लिए हर मरीज की स्क्रीनिंग हो। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव सह वित्त परामर्शी गयासुद्दीन अहमद ने कहा है कि आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत उपचार की सुविधा सभी लाभुकों को सुगमतापूर्वक मिलनी चाहिए। इसके लिए जरूरी है कि जो भी व्यक्ति इसके लिए योग्य हैं, लेकिन उसका आयुष्मान कार्ड यदि नहीं बना है तो उसे बनाया जाए। संयुक्त सचिव शुक्रवार को नामकुम स्थित आरसीएच सभागार में एबीसीएम जय के साथ साथ राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत राज्य में संचालित योजनाओं की समीक्षा कर रहे थे। बजट में अनावश्यक और शाहखर्ची में राज्य सरकार करेगी कटौती। Jharkhand सरकार योजनाओं और विकास कार्यक्रमों में शाहखर्ची तथा अनावश्यक खर्चों पर कटौती करेगी। सरकार की ओर से आगामी वित्तीय वर्ष के बजट प्राकलन तैयारी में मितव्ययिता पर खास जोर होगा। जीवन और आजीविका की सुरक्षा तथा विकास पर दृष्टिगत कर बजट तैयार किया जाएगा। जो योजनाएं पूरी हो चुकी है उसकी जगह नई और प्रासंगिक योजनाएं लेने का सुझाव दिया गया है। बता दें, बजट प्राकलन बनाने के समय इस बात का सभी विभाग ध्यान रखेंगे कि समाज की अंतिम पंक्ति में बैठे व्यक्ति का अधिकतम कल्याण हो सके। पूर्वी सिंहभूम के छात्रों को मिलेगा साइकिल योजना का लाभ। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के सरकारी हाई स्कूलों में पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए खुशखबरी है। तीन साल से बंद साइकिल योजना का लाभ विद्यार्थियों को इस साल से मिलेगा। जिला कल्याण पदाधिकारी की ओर से चालू वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस के लिए आठवीं, नौवीं और दसवीं के बच्चों के नाम सरकारी स्कूलों से मांगे गए हैं।
सूची आने के बाद स्पष्ट होगा कि लाभुक बच्चों की संख्या कितनी होगी। बता दें, तीन वर्ष से विभागीय पेच में आरक्षित वर्ग, आदिवासी, दलित, पिछड़े और अल्पसंख्यक वर्ग के विद्यार्थियों को साइकिल नहीं मिल पा रही थी। बाबा धीरेन्द्र शास्त्री का Jharkhand में होने वाला कार्यक्रम टला। भाजपा नेता विनोद सिन्हा ने कहा है कि दो व तीन नवंबर को गिरिडीह में आहूत बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र शास्त्री का कार्यक्रम सुरक्षा कारणों से टल गया। इस कार्यक्रम को लेकर व्यापक स्तर पर तैयारियाँ की जा रही थी, लेकिन जिला प्रशासन ने फिलहाल सुरक्षा व्यवस्था देने में असमर्थता जताई है, जिसके कारण निर्धारित तिथि में कार्यक्रम नहीं हो पाएगा। उक्त बातें उन्होंने गुरुवार को गिरिडीह के एक होटल में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कही। कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री का दरबार उदनाबाद में आयोजित करने का निर्णय लिया गया था। सुरक्षा कारणों को लेकर जिला प्रशासन से अनुमति नहीं मिलने के कारण अब नए सिरे से तैयारी पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। दिल्ली में Cm Hemant मां का करा रहे हैं इलाज। Cm Hemant सोरेन अपनी मां के इलाज के लिए दिल्ली में हैं। उनकी मां का इलाज दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में चल रहा है। उनकी पत्नी कल्पना सोरेन पहले से ही दिल्ली में हैं। बता दें, 25 अक्टूबर को वो अपनी सास रूपी सोरेन को Ranchi से इलाज के लिए दिल्ली लेकर आई थी। बता दें कि 25 अक्टूबर की शाम Ranchi में Cm Hemant सोरेन की मां की तबीयत अचानक खराब हो गई थी, जिसके बाद सीएम की पत्नी उन्हें बेहतर इलाज के लिए दिल्ली लेकर आई थी। बता दें कि रूपी सोरेन को पिछले दिनों Ranchi के निजी अस्पताल हिल व्यू में भर्ती कराया गया था। सीआरपीएफ ने Jharkhand सरकार से मांगा ग्यारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ बकाया। Jharkhand में नक्सल विरोधी अभियान, विधि व्यवस्था आदि में लगाए गए केंद्रीय बलों का राज्य पर ग्यारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ अंठावन लाख बासठ हज़ार सात सौ बाईस रुपये का बकाया हो गया है। यह बकाया तब है जब Hemant सोरेन की सरकार ने गत वर्ष सत्रह सौ करोड़ रुपए का भुगतान भी किया था। अब गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने डीजीपी को पत्र लिखकर इससे संबंधित जानकारी मांगी है। गृह विभाग ने पुलिस मुख्यालय से राज्य में केंद्रीय बलों की प्रतिनियुक्ति, बलों के प्रकार, अब तक के भुगतान आदि का पूरा ब्यौरा मांगा है ताकि उस पर ठोस निर्णय लिया जा सके। Jharkhand पुलिस की एडीजी ट्रेनिंग के खिलाफ विभागीय कार्रवाई शुरू। Jharkhand पुलिस की एडीजी ट्रेनिंग प्रिया दुबे के खिलाफ राज्य सरकार ने विभागीय कार्रवाई का आदेश जारी किया है। प्रिया दुबे के पति आरपीएफ के तत्कालीन कमांडेंट संतोष दुबे के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का मामला सीबीआई ने दर्ज किया था। इस मामले की जांच के बाद ही प्रिया दुबे के खिलाफ विभागीय कार्रवाई के लिए सीबीआई ने राज्य सरकार को पत्र लिखा था, लेकिन तब राज्य सरकार ने विभागीय कार्रवाई शुरू नहीं की थी। अब यह जानकारी मिल रही है कि बीते दिनों केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्य सरकार को इस संबंध में पत्र लिखा था, जिसके बाद प्रिया दुबे के खिलाफ विभागीय कार्रवाई शुरू की जानी है।
चुनाव आयोग का सोशल मीडिया पर चला हैशटैग अभियान। मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्यक्रम में सबसे निचले स्तर यानी बीएलओ की अहम भूमिका होती है। इसको ध्यान में रखते हुए इनके उत्साहवर्धन को लेकर चुनाव आयोग ने शुक्रवार 27 अक्टूबर को एक घंटे का सोशल मीडिया पर विशेष अभियान चलाया, जिसके तहत हर एक मतदान केंद्र पर जाकर बीएलओ के साथ तस्वीर खिंचवाकर सोशल मीडिया पर अपलोड किया गया। इस अभियान को सफल बनाने के लिए मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने हिनो स्थित राजकीयकृत मॉडल उच्च विद्यालय बूथ पर जाकर बीएलओ के साथ सेल्फी ली और उसे फेसबुक, ट्विटर आदि सोशल मीडिया पर अपलोड कर अभियान की शुरुआत की। मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत प्रशिक्षण लेने वाले का सीएम देंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत प्रशिक्षण लेने वाले सैकड़ों युवाओं का चयन निजी और सरकारी क्षेत्र के कंपनियों में हुआ है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन नौकरी के लिए चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र देंगे। शुक्रवार की शाम तक एक हज़ार संतावन युवाओं का ऑफर लेटर तैयार हो गया था। सोमवार तक चार हज़ार युवाओं का ऑफर लेटर तैयार हो जाएगा। बता दें, मंगलवार को Cm Hemant सोरेन पलामू में आयोजित एक समारोह में सभी को ऑफर लेटर देंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का मंगलवार को पलामू दौरा निर्धारित किया गया है। पलामू के पुलिस स्टेडियम में हेमंत सोरेन रोजगार मेला में भाग लेंगे, जहां मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत प्रशिक्षण लेने वाले युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। Jharkhand स्थापना दिवस पर मंत्री आलमगीर आवास पर प्रदर्शन करेंगे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक Jharkhand स्थापना दिवस पर मंत्री आलमगीर आलम आवास पर नंग धड़ंग प्रदर्शन करेंगे। सेवा स्थायीकरण समेत पाँच मांगों को लेकर पिछले 113 दिनों से ये लोग आंदोलन पर हैं। बता दें, एक तरफ राज्य सरकार Jharkhand स्थापना दिवस की भव्य तैयारी करने में जुटी है, वहीं दूसरी ओर अपनी मांगों के समर्थन में तीन महीने से अधिक समय से आंदोलन कर रहे राज्य के 18,000 पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक ने 15 नवंबर को ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का आवास का घेराव करने का निर्णय लिया है। Jharkhand के आईएएस आईपीएस सीखेंगे छह जनजातीय भाषाएँ। Jharkhand की सरकार राज्य में काम करने वाले आईएएस, आईपीएस और राज्य सेवा के अफसरों को छह जनजातीय भाषाएँ सिखाने के लिए ऑनलाइन पाठशालाएँ चलाएगी। फील्ड में काम करने वाले हर अफसर के लिए अनिवार्य किया गया है कि वे राज्य में बोली जाने वाले जनजातीय भाषाएँ सीखें। Jharkhand सरकार का ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट इसके लिए कोर्स मॉडल तैयार कर रहा है। पंद्रह नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर कोर्स मॉड्यूल लॉन्च कर दिया जाएगा। वहीं Cm Hemant सोरेन के निर्देश पर राज्य सरकार के कल्याण विभाग ने इसकी पूरी योजना तैयार की है।
Jharkhand में नौ लाख चालीस हजार छात्र विधानसभा चुनाव से पहले बनेंगे वोटर। Jharkhand में पहली बार विधानसभा चुनाव से पहले नौ लाख चालीस हजार स्टूडेंट लोकतंत्र के भाग्य विधाता बन जाएंगे। देवघर में इनकी संख्या सैंतीस हजार आठ सौ इकतीस होगी। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने एक विशेष पहल की है। शिक्षा विभाग के डाटाबेस से सूबे के सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को चिन्हित कर लिया गया है, जो 1 जनवरी 2024 और 1 अक्टूबर 2024 को 18 साल पूरा कर लेंगे। इन स्टूडेंट का आधार, मोबाइल नंबर और पूरा पता निर्वाचन आयोग को मिल गया। वोटर बनने के लिए सबका प्रपत्र छह निर्वाचन आयोग से ही भर दिया गया है। साथ ही इन प्रपत्रों को संबंधित जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी को भेजा जा चुका है। धन्यवाद।